Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। बात कर अगर हम आज के सेशन की, तो रीजनिंग सेक्शन में आपका प्रैक्टिस सेशन नंबर चार आज हम लोग डिस्कस करेंगे, जो कि आपके SSC CHSL के एग्जाम की अगर हम बात करें तो तेरह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के तीसरे शिफ्ट पर बेस्ड होने वाला है। यानी कि SSC CHSL के एग्जाम में तेरह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को तीसरे शिफ्ट में पूछे गए प्रश्न पत्र को आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। बात करें अगर हम यहाँ पे प्रीवियस जो सेशंस रहे उनमें आप लोगों के रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छे देखने को मिले, आप लोगों ने काफ़ी बेहतर वहाँ पे परफॉर्म किया। हालांकि कुछ स्टूडेंट्स के मैसेज भी आए हमें, कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट प्राप्त हुए जिनमें आपके लिए कुछ प्रश्नों के जो लॉजिक हैं, कुछ क्वेश्चंस के जो लॉजिक है वो काफ़ी नए हैं। तो बेहतर चीज़ ये है कि जब आप अपकमिंग एग्जाम में अपीयर होंगे तो उन लॉजिक्स के साथ में आप फैमिलियर हो चुके होंगे, यानी कि ऐसे भी प्रश्नों को बनाया जा सकता है, यानी कि इस लॉजिक के तहत भी क्वेश्चंस को बनाया जा सकता है, यह बात आप जान रहे होंगे। यानी कि इस लॉजिक पर बेस्ड जिन हम पर्टिकुलर लॉजिक्स की आप बात कर रहे हैं, जिन लॉजिक्स के साथ आप फैमिलियर नहीं हैं, तो उन लॉजिक्स के साथ अगर आपको प्रश्न देखने को मिलता है तो आप आसानी से प्रश्नों को बना पाएंगे। साथ ही साथ मैंने आपको एग्जाम में अप्रोच भी बताया कि किस प्रकार से आपको विकल्पों का यूज करना है, कोई भी प्रैक्टिकल आपको एग्जाम हॉल में जाकर नहीं करना है। क्लियर? चलिए, बाकी मैं अगर बात करूं यहाँ पे सेशन में कैसे जुड़ना है हमारे साथ, तो आपको पता है कि आपको हमारे साथ में कॉपी और पेन लेकर के बैठना है और कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके यहाँ पे करेक्ट हुए यह बात हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए बात करें यदि हम पहले प्रश्न की, तो पहला प्रश्न आपको काउंटिंग ऑफ फिगर पर बेस्ड देखने को मिल रहा है। काफी आसान सा क्वेश्चन है, तो फटाफट से यहाँ पे हम बात करेंगे कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो इस एरिया से मिल जाएंगे हमें तीन ट्रायंगल, इस एरिया से मिल जाएंगे हमें कितने, तीन ट्रायंगल, तो हो गए कितने, छह। एक मिल जाएगा यहां से हो गए सात, एक मिल जाएगा यहां से हो गए आठ। इस प्रकार आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन आपका डिक्शनरी ऑर्डर पर बेस्ड क्वेश्चन है, तो फटाफट से इसको भी हम लोग यहाँ पे बनाएंगे। और मुझे नहीं लगता कि आप में से किसी भी स्टूडेंट को जो भी हमारे साथ सेशन में जुड़े हुए हैं डिक्शनरी ऑर्डर पर बेस्ड क्वेश्चन में कोई भी कठिनाई होगी। चलिए, तो सबसे पहले हम प्रेफरेंस कर देंगे यहाँ पे पी और ई के साथ में, यानी कि दो वर्ड्स आपको पी और ई के साथ में दिखाई दे रहे हैं, तीन वर्ड आपको पी और आर के साथ में दिखाई दे रहे हैं। तो पी और ई वाले की अगर हम बात करें तो पहले हो जाएगा यहाँ पे third number P E N, फिर हो जाएगा पी ई आर यानी कि फर्स्ट नंबर। इसके बाद की अगर हम प्रेफरेंस की बात करें तो P R E S, P R E V, यानी हम पी आर ई एस वाले के साथ जाएंगे तो ये हो जाएगा दो, फिर हो जाएगा पांच, फिर हो जाएगा चार, तीन एक दो पांच चार, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में दिखाई दे रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की।
अगला प्रश्न आपका मैथमेटिकल ऑपरेशंस पर बेस्ड है, प्रेफरेंस ऑर्डर को ही हम लोग यहाँ पे भी फॉलो करेंगे। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ऑप्शन नंबर ए में आपको डिवाइडेड बाय का साइन फोर्थ नंबर पे दिखाई दे रहा है, यानी कि फोर्थ पोजीशन पे आपको दिखाई दे रहा है। तो फोर्थ पोजीशन पे जो डिवाइडेड बाय के लिए साइन के लिए जो स्पेस है हमारे पास 11 डिवाइड बाय 5, तो यहाँ पे एक होल वैल्यू हमको मिलती हुई दिखाई नहीं दे रही, तो इस ऑप्शन को हम क्या करेंगे, होल्ड पे रखेंगे। ऑप्शन नंबर बी की अगर हम बात करें तो डिवाइड बाई का साइन हमें थर्ड पोजीशन पे दिखाई दे रहा है। थर्ड पोजीशन पे 22 डिवाइड बाई 11 अगर हम करेंगे तो हमें एक होल वैल्यू बनती हुई दिखाई देगी, यानी कि इस ऑप्शन के साथ हम मूव ऑन करेंगे। इस ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हो जाएगा प्लस, यहाँ पे हो जाएगा आपका माइनस, यहाँ पे हो जाएगा आपका मल्टीप्लाई, यहाँ पे हो जाएगा इक्वल्स टू 22 डिवाइड बाई 11 की बात करें तो वैल्यू मिल जाएगी 2 मल्टीप्लाइड बाई 5 करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी 10। यहाँ पे हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा 16, ये हो जाएगा 64 प्लस 16 की अगर हम बात करें तो 80 माइनस का 10 करोगे इक्वल्स टू कितना आ जाएगा 70, और यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका लॉजिकल वेन डायग्राम पर आधारित है। इस पर्टिकुलर अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो दिया गया स्टूडेंट्स, ब्रदर्स और मेल। तो ध्यान दीजिए जितने भी क्या होंगे ब्रदर होंगे वो डेफिनेटली मेल होंगे ही होंगे। और अगर हम बात करें यहाँ पे स्टूडेंट्स की तो कुछ स्टूडेंट्स क्या होंगे, मेल होंगे एज वेल एज कुछ स्टूडेंट्स क्या होंगी, फीमेल होंगी। और जो कुछ स्टूडेंट्स हैं वो क्या होंगे, यानी कि अगर हम ब्रदर्स की बात करें तो कुछ भाई भी क्या होंगे, स्टूडेंट होंगे। लेकिन अगर आप यहाँ पे ध्यान दें तो लिखा हुआ है छात्र, और हमें पता है कि जो फीमेल स्टूडेंट्स होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, छात्रा बोलते हैं। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे हिंदी में जो उपर्युक्त शब्द हो सकता था वह एक विद्यार्थी शब्द का चयन हम यहाँ पे कर सकते थे छात्र की जगह पे। अदरवाइज यहाँ पे अगर आप हिंदी की बात करें और छात्र को एज अ मेल अगर आप कंसीडर करते हैं तो ऑप्शन नंबर ए भी यहाँ यहाँ पे आपका सही उत्तर हो सकता है। जैसे कि यहाँ पे अगर हम इसको मान लेते हैं छात्र, जो छात्र हैं वह भी क्या होंगे, मेल होंगे, जो ब्रदर हैं वह भी क्या होंगे, मेल होंगे। तो ये हो जाएंगे आपके मेल यानी कि पुरुष, यहाँ पे हो जाएंगे आपके छात्र और यहाँ पे हो जाएंगे आपके भाई। तो जितने भाई हैं वह भी पुरुष होंगे, जितने छात्र हैं वह भी पुरुष होंगे, कुछ भाई क्या होंगे, छात्र होंगे। क्योंकि हमें पता है कि छात्रा का शब्द का हम इस्तेमाल करते हैं फीमेल स्टूडेंट्स के लिए, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे जो विद्यार्थी शब्द है वो ज्यादा उपयुक्त होता। बाकी रही बात प्रेफरेंस की, तो हम लोग यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी को प्रेफर करेंगे। इंग्लिश के हिसाब से यहाँ पे अगर हम बात करें तो मेल भी क्या होंगे आपके स्टूडेंट होंगे और कुछ ब्रदर भी क्या होंगे आपके स्टूडेंट होंगे। क्लियर। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए राइट आंसर। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। ऑड वन आउट पर बेस्ड क्वेश्चन है। फटाफट से यहाँ पे अगर हम बात करें अल्फाबेट्स की तो हम लोग केवल और केवल प्लेस वैल्यू के टर्म में बात करेंगे। तो 26 से हो जा रहा है 7 यानी कि प्लस सेवन, सात से हो जा रहा है 14 प्लस सेवन, बीस से हो जा रहा है 27 प्लस सेवन और एक से हो जा रहा है 8 प्लस सेवन, बारह से 19 प्लस सेवन, उन्नीस से 26 प्लस सेवन, पंद्रह से 21 प्लस सिक्स, यानी कि यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की।
अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपको एलिमेंट में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिल रहे हैं, केवल और केवल चेंजेस आपको इनकी पोजीशन में देखने को मिल रहे हैं। तो अप्रोच की अगर हम बात करें तो देखिए आसानी से आप यहाँ पे पिक कर सकते थे A L P S C I T, इस प्रकार का पैटर्न यहाँ पे आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो पूछे गए प्रश्न में भी हम इसी पैटर्न को फॉलो करेंगे, यानी कि सबसे पहले मिलेगा S E F, S E F के साथ में आपको यहाँ पे केवल और केवल एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर सी, और वही क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करेंगे यहाँ पे अगले क्वेश्चन की, चुटकियों में उड़ाने वाला प्रश्न है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो एन अक्षर दर्शाने वाले फलक के विपरीत कौन सा फलक होगा, तो एन के अपोजिट हो जाएगा यहाँ पे ही आंसर हो जाएगा option number A. Within second चुटकियों में आप क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगेन मैथ्स पर बेस्ड क्वेश्चन, जैसे कि मैंने कहा कि रीजनिंग सेक्शन में आपको देखने को मिल रहे हैं, और फिर से जब आ ही गया है तो चलिए इसको हल करते हैं। तो सबसे पहले हम प्रश्न की बात करें तो बोला गया कृतिका के पास 21,450 रुपए थे, ठीक है, उसके इस राशि का 16% परिवहन, उसने इस राशि पर का 16% परिवहन पर खर्च कर दिया, ठीक है। एक सेकंड में देख लेता हूं कि आगे भी आपको इस प्रकार के, ठीक है, चलिए तो इसको हम लोग यहाँ पे करेक्शन कर लेते हैं राशि। तो उसने क्या किया, इस राशि का 16% परिवहन पर खर्च कर दिया, यानी कि यहाँ पे हम क्या करेंगे 16% को निकाल लेंगे तो बचे हमारे पास कितने, 84%। और आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है इसके बाद उसने शेष राशि का, तो जो बचा हुआ अमाउंट है यानी कि 84% है, उसका क्या किया, 50% राशन पर खर्च कर दिया। 50% किस पर खर्च कर दिया, राशन पर खर्च कर दिया, तो बचा कितना, 42%। और आगे की अगर हम बात करें तो इसके बाद उसने इंटरनेट पर नौ सौ इक्यानवे रुपए खर्च कर दिया, और इसमें से भी उसने क्या किया, 991 रुपीस को इंटरनेट पर खर्च कर दिया। क्लियर। अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि गणना करें कि अब उसके पास कितने रुपए बचे हैं, अब उसके पास कितने रुपए बचे हैं। तो पहले तो हम इस अमाउंट का क्या निकालेंगे, 42% निकालेंगे और उसमें से भी नौ सौ इक्यानवे रुपए माइनस कर देंगे। तो 42% की अगर हम बात करें तो इसका 40% जो हो जाएगा वो 2145 का 4 गुना। तो 2145 की अगर हम बात करें तो 21 गुणे 4 करोगे तो हो जाएगा 84 और 45 गुणे 4 करोगे तो हो जाएगा 180, यानी कि पिचासी सौ अस्सी रुपए हो गया 40%। इसके 2% की अगर हम बात करें तो 214.5 का डबल करोगे तो हो जाएगा 229, और इसको सम करके हम क्या करेंगे, सॉरी 429 हो जाएगा यहाँ पे। 214.5 को जब हम 2 से गुणा करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा 429। अब इसका सम करके हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे इसमें से नौ सौ इक्यानवे रुपए, तो ये हो जाएगा आपका 9, ये हो जाएगा आपका 9, ये हो जाएगा आपका 9, ये हो जाएगा 8। माइनस कितना करना है, 991, ये वैल्यू आ जाएगी 8008।
नाइन नाइन नौ में से एक गया, आठ बचा, ठीक है, आठ दो दस का जीरो, नौ हो गया, आठ दो, सॉरी यहाँ पे कैलकुलेशन थोड़ा सा मिस्टेक है, इसको करेक्ट कर लेते हैं हम लोग, क्योंकि ये आपका कोई विकल्प है ही नहीं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो नौ हो जाएगा और आठ दो की बात करें तो दस कैरी जाएगा एक, पाँच चार नौ एक दस कैरी जाएगा एक, आठ एक नौ। अब यहाँ पे हमें माइनस कितना करना है, तो हमें माइनस करना है यहाँ पे नौ सौ इक्यानवे रुपये, नाइन नाइन वन। नाइन में से वन जाएगा तो आपका आ जाएगा एट, टेन में से नाइन जाएगा तो आ जाएगा एक, वन यहाँ पे, और ये हो जाएगा आपका नाइन में से नाइन जाएगा जीरो और यहाँ पे आ जाएगा एट, एट जीरो वन एट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो आसानी से आप इस प्रश्न को भी बना सकते हैं, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था, परसेंटेज पर बेस्ड प्रश्न है यहाँ पे। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। ऑड वन आउट की अगर हम बात करें तो जैसा कि आप जानते हैं एम्पियर, कैल्विन, कैडिला, तो ये आपके एसआई यूनिट्स हैं, यानी कि अगर हम बात करें ल्यूमिनोसिटी की तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे अलग हो जाएगा, ये अलग हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि अगर हम बात करें एसआई पद्धति में जो आपके सात बेसिकली मूल मात्रक है उनमें से तीन आपके एम्पियर, कैल्विन और कैंडिला है, और ल्यूमिनोसिटी क्या हो जाएगा अलग हो जाएगा। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। फिगर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है, तो पहले हम यहाँ पे पैटर्न को पहचानेंगे। पैटर्न की अगर हम बात करें तो ध्यान दीजिए क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं। तो स्टार आपका यहाँ से टॉप पे चला जा रहा है, यानी कि एक कॉर्नर शिफ्ट हो जा रहा है। ये भी आपका यहाँ से यहाँ देखने को मिल रहा है, एक कॉर्नर शिफ्ट हो जा रहा है, और ट्रायंगल भी यहाँ से आ जा रहा है, कहाँ नीचे एक कॉर्नर शिफ्ट हो जा रहा है। ये आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है और एरो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यानी कि इस प्रकार का एक पैटर्न आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगेन यहाँ पे अगर हम बात करें तो एरो आपका ऊपर चला गया, स्टार आपका यहाँ गया, यानी कि सेम पैटर्न आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे भी यहाँ पे आप देख सकते हैं सेम पैटर्न आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट स्टेप की बात करें तो ट्रायंगल आपको देखने को मिलेगा ऊपर, और सबसे आसान तरीका यह था कि स्टार आपको यहाँ पे मिड में देखने को मिलेगा, जो कि केवल और केवल आपको एक विकल्प में दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर ए में। तो सेम पैटर्न यहाँ पे इस प्रकार का पैटर्न फॉलो हो रहा है, पैटर्न को पहचानना है और उसी पैटर्न के आधार पे अगला जो आपका मूवमेंट है यहाँ पे हमें पिक करना है कि दिए गए विकल्पों में से किसमें आपको देखने को मिल रहा है। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, जो कि आपका मिरर इमेज पर बेस्ड क्वेश्चन है, और मैंने कहा केवल और केवल क्या करना है, ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो वाटर इमेज उल्टा है, ये भी इमेज। यहाँ पे अगर हम बात करें तो आर आपको उल्टा दिखाई दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बाकी आपको कुछ यहाँ पे बनाने की, देखने की आवश्यकता नहीं है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका ब्लड रिलेशन पर बेस्ड क्वेश्चन है। Introducing Raveena Nitish said she is the maternal grand mother of my sister's son, how is Raveena related to Nitish. यानी कि अगर हम बात करें क्वेश्चन की तो यहाँ पे कह कौन रहा है, नीतीश कह रहा है। She is किसके बारे में कह रहा है, तो वो रवीना के बारे में कह रहा है। Maternal grandmother of my sister son, यानी कि नीतीश के सिस्टर के सन की क्या है, मैटरनल ग्रैंड मदर है, यानी कि नीतीश की क्या हो जाएगी, ग्रैंड मदर। क्लियर। हिंदी में भी आप इस प्रश्न को देख लीजिए, आसानी से बना सकते हैं। नीतीश ने कहा वह मेरी बहन, यानी कि नीतीश की बहन के पुत्र की नानी है, यानी कि नीतीश की क्या हो जाएगी, माता हो जाएगी। तो रवीना का नीतीश से क्या रिश्ता है, तो आंसर क्या हो जाएगा, माता, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। बात करेंगे अगले प्रश्न की। Select the option that is related to third number. चलिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो पांच का लिखा हुआ है पचास, बारह का लिखा हुआ है दो सौ अट्ठासी। तो अगर हम बात करें यहाँ पे 288 की तो 12 का स्क्वायर होता है 144, उसका डबल यहाँ पे देखने को मिल रहा है 288। 5 का स्क्वायर 25, उसका डबल हो जाएगा यहाँ पे 50, तो 6 का स्क्वायर 36, उसका डबल हो जाएगा 72। जैसे जैसे आप क्वेश्चन बनाते जाएंगे बिल्कुल देख करके आपको यहाँ पे लॉजिक समझ में आ जाएगा। पहले तो देखने में लग रहा है पचास गुणे दस करेंगे तो यहाँ पे बारह गुणे दस एक सौ बीस दिखाई नहीं दे रहा है। दूसरा दिमाग में तुरंत क्लिक क्या करता है कि पच्चा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, उसका डबल पचास, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, उसका डबल दो सौ अट्ठासी, तो छह का स्क्वायर छत्तीस, उसका डबल बहत्तर, यानी कि सेवेंटी टू। बात करेंगे अगले प्रश्न की, इनमें से अलग कौन है। तो ग्यारह को लिखा हुआ है एक सौ ग्यारह, यानी हम कह सकते हैं ग्यारह गुणे दस प्लस एक, या हम कह सकते हैं ग्यारह का स्क्वायर यानी एक सौ इक्कीस माइनस दस। चलिए अगले अगर हम बात करें यहाँ पे छोटे नंबर पे आते हैं, बारह को लिखा हुआ है एक सौ बीस, यानी कि बारह की अगर हम बात करें तो बारह गुणे दस प्लस जीरो, बारह गुणे दस कह सकते हैं, या हम कह सकते हैं बारह का square minus twelve into two. तेरह की बात करें तो तेरह का स्क्वायर होता है वन सिक्सटी नाइन, और माइनस की बात करें तो यहाँ पे आपको माइनस का छब्बीस यानी कि तेरह गुणे दो, तेरह का स्क्वायर माइनस तेरह गुणे दो, यहाँ पे भी आपको देखने को मिल रहा है। It means option number A क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, अलग हो जाएगा बाकी के दिए गए विकल्पों से। जैसे यहाँ पे भी आप इसको क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं, अट्ठारह का स्क्वायर होता है तीन सौ चौबीस और तीन सौ चौबीस माइनस क्या कर, आ, कर दिया यहाँ पे थर्टी सिक्स, तीन सौ चौबीस माइनस छत्तीस करोगे तो चौदह में से छः गया आठ, ग्यारह में से तीन गया आठ और दो, दो सौ अट्ठासी। यानी कि सब में क्या किया गया है, नंबर का स्क्वायर करके उसका डबल माइनस कर दिया गया है, जबकि आपका ऑप्शन नंबर ए क्या है, अलग है। बात कर लेंगे अगले प्रश्न की। अनुमति देना, वर्जित करना, अपोजिट है तो डींग मारना की बात करें तो शेखी बघारना नहीं होगा, बड़बोल बोलना नहीं होगा, संवेदनशीलता या संवेदनशील यह भी नहीं होगा, विनम्रता। यहाँ पे आपका थोड़ा सा फॉन्ट का इशू आ रहा है, जिस कारण से आपको कई जगह पे ई की मात्रा देखने को नहीं मिल रही है, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
यहाँ पे हमें बताना है उस विकल्प का चयन करें जिसमें समुच्चय की संख्याओं में आपस में वही संबंध है जो दिए गए समुच्चय की संख्याओं में है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे रिलेशन की, नंबर के बीच क्या रिलेशन है, तो फाइव और एट की बात अगर हम करें या थ्री थर्टी एट की बात करें तो फाइव एट से हम कैसे थ्री थर्टी एट बना सकते हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें थ्री थर्टी एट की तो एट से डिविजिबल नहीं है, फाइव से तो होगा ही नहीं, ठीक है। अगर हम इनका सम करते हैं तो ये हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन का स्क्वायर होता है वन सिक्सटी नाइन और अगर हम बात करें इसके डबल की तो यहाँ पे हो जाएगा आपका थ्री थर्टी एट। चलिए, यानी कि हमने क्या किया, शुरू के दो नंबर्स का सम किया, जो वैल्यू हमें मिली उस नंबर का स्क्वायर करके उसका डबल कर दिया। तो इस प्रकार अगर हम बात करें तो नौ सात सोलह, सोलह का स्क्वायर कितना हो जाएगा दो सौ, यहाँ पे आपको दो सौ छप्पन लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि अगर हम बात करें सोलह का स्क्वायर करना है, फिर क्या करना है, उसका डबल करना है। तो यहाँ पे आपको सोलह का स्क्वायर ही लिखा हुआ दिखाई दे। यहाँ पे अगर हम बात करें तो अगेन नौ सात सोलह, सोलह का डबल, सोलह का स्क्वायर करोगे दो छप्पन, दो छप्पन का डबल करोगे तो कितना हो जाएगा पाँच सौ बारह। अगले नंबर की बात करें तो ग्यारह आठ उन्नीस, उन्नीस का स्क्वायर कितना होता है तीन सौ इकसठ, तीन सौ इकसठ का आप डबल करोगे तो यहाँ पे आपको वैल्यू बनती हुई दिखाई देगी सात सौ बाईस। क्लियर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, जो कि आपका एम्बेडेड फिगर पर बेस्ड क्वेश्चन है। जैसा कि यहाँ पे आपको रोटेशन नॉट अलाउड लिख करके दिया हुआ है, तो आसानी से पिक कर सकते हैं। इस आकृति को हम यहाँ पे कहाँ से उठाएंगे, यानी कि इस आकृति को हम यहाँ पे किस किस जगह से ले सकते हैं। यहाँ से हम पिक नहीं कर सकते क्योंकि इसके आगे मूव करने के लिए हमारे पास स्पेस नहीं है। हम यहाँ से पिक कर सकते हैं, यहाँ से पिक कर सकते हैं। अगर हम यहाँ से इसको पिक करें तो ये आकृति ये गई। चलिए, यानी कि यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से अगर आपने पिक किया तो सबसे आपको आसान काम क्या है कि आकृतियों को पिक करना है। इस आकृति को अगर आप यहाँ पे पिक करते, अगर नहीं पिक करते बन रहा है तो आप क्या करिए, बाकी के ऑप्शंस को एलिमिनेट करिए। जैसे कि यहाँ पे आप देखिए ये वाला, ये वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पे क्रॉस लाइन आपको दिखाई नहीं दे रही है, यानी कि ये एलिमिनेट हो गया। इस विकल्प की अगर हम बात करें तो यह विकल्प भी आपको एलिमिनेट होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ पे लाइनें क्या हैं, जुड़ी हुई नहीं इस प्रकार से, जहाँ पे आपको लाइनें इस प्रकार से जुड़ी हुई दिखाई दे रही, बाकी बीच में भी इस प्रकार से खिंची हुई लाइनें नहीं दिखाई दे रही, तो यह विकल्प भी क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। अगले विकल्प को भी आप आसानी से एलिमिनेट कर सकते थे। एक दो तीन चार पांच खंडों में बटा हुआ है, जबकि यहाँ पे इस प्रकार से कोई भी आपको पांच खंडों में बटा हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, तो यह भी क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। यानी कि इस प्रकार आप देख सकते हैं, एक तो एलिमिनेशन मेथड है आपके पास, दूसरा क्या है कि आप आकृति को ड्रॉ करके यहाँ पे बना सकते हैं। जैसे कि अगर इस आकृति की अगर हम बात करें सेम आकृति आपको यहाँ पे देखो बनती हुई दिखाई दे रही है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको सेम आकृति बनती हुई दिखाई दे रही, जो कि मैंने ब्लू कलर से हाईलाइट कर दिया। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। देखो इसका अभी तक तो एक तरीका मैं आपको बताया हूँ ग्रुपिंग, दूसरा तरीका भी यहाँ पे सीख लो। जैसे आपको कुछ एलिमेंट्स यहाँ पे एक साथ दिखाई दे जाते हैं, जैसे कि बी पी के आपको यहाँ पे दिखाई दे गया, तो बी पी यहाँ पे दिखाई दिया, यहाँ पे आपको बी बी दिखाई दिया, लेकिन आगे में के दिखाई दिया, बीच में मिसिंग है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे हम के को क्या करेंगे, फिल करेंगे, और यहाँ पे अगर हम बात करें तो पी को हम फिल करेंगे। तो B P K B P K. आगे की बात करें तो यहाँ पे मिल गया वाई, यानी कि यहाँ पे भी हम क्या फिल कर देंगे, वाई। वाई के बाद यहाँ पे मिल गया ए, तो यहाँ पे भी हम क्या फिल कर देंगे, ए। तो इस प्रकार से आपको जहाँ पे ग्रुप्स में एलिमेंट दिखाई दे जाए तो वहां से भी आप दूसरे एलिमेंट्स के ग्रुप को फिल कर सकते हैं। दूसरा तरीका मैं आपको बताता ही चला रहा हूँ कि क्या करेंगे, नंबर ऑफ एलिमेंट्स को काउंट करके ग्रुपिंग करके क्वेश्चंस को बना लेना है। तो वाई के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ आ जाएगा A, Y A B P K, Y A B P K, Y A B P K. तो ऑप्शन की अगर हम बात करें तो A K Y B, A K Y B, इसके बाद में आपको मिलेगा P, A K Y B, A K Y B, फिर Y P, A K Y B, Y P A, यानी ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की। तो यहाँ पे बोला गया है जिस प्रकार डॉक्टर का संबंध क्या है, कार्डियोलॉजिस्ट से, यानी कि अगर हम बात करें तो एक विशिष्ट प्रकार के जो विशेषज्ञ होते हैं, अगर हम बात करें डॉक्टर्स की तो उसको हम क्या बोलते हैं, कार्डियोलॉजिस्ट, यानी कि हार्ट से रिलेटेड जो भी हार्ट से संबंधित जो भी आपका यहाँ पे ट्रीटमेंट होता है उसको हम लोग बोलते हैं कार्डियोलॉजिस्ट, जिसको हम लोगों ने वेरियस टाइप के स्टडी में भी पढ़ा हुआ है। तो अगर हम बात करें जिस प्रकार डॉक्टर का संबंध कार्डियोलॉजिस्ट से है, उसी प्रकार दिए गए विकल्पों में से कौन सा वाला विकल्प आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो अगर हम बात करें कार्डियोलॉजिस्ट क्या है, एक विशिष्ट प्रकार के डॉक्टर होते हैं जो हृदय संबंधी रोगों का क्या करते हैं, इलाज करते हैं। उसी प्रकार अगर हम बात करें इंजीनियर की, तो यहाँ पे आपको दिया गया केमिकल इंजीनियर, यानी कि वेरियस टाइप के आपके इंजीनियर आपको देखने को मिलते हैं, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पे जो केमिकल इंजीनियर है क्या होगा, वो एक विशिष्ट प्रकार का इंजीनियर होगा जो कि केमिकल से संबंधित जो भी आपके जानकारी है, उपकरण रिलेटेड जो भी आपकी जानकारी है उस पर क्या करेगा, काम करेगा। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन यहाँ पे आपके क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे। जैसे कि अगर यहाँ पे टीचर दिया गया है और आपको दिया होता फिजिक्स फैकल्टी, मैथ्स फैकल्टी, इस प्रकार से, तब हम उस विकल्प को यहाँ पे चयन करते।
नर्स को बोला गया इंजेक्शन, सर्जन, ऑपरेशन। तो ऑपरेशन की अगर हम बात करें, सर्जरी की भी अगर हम बात करें, तो आपके डिफरेंट बॉडी पार्ट्स के लिए अलग अलग क्या होते हैं, एक्सपर्ट होते हैं जो अलग अलग बॉडी पार्ट्स का कहीं ना कहीं सर्जरी करते हैं। तो यहाँ पे आपको इस प्रकार से कोई भी विशेषज्ञ का नाम नहीं दिया गया, इसलिए यह ऑप्शन भी क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। बात कर लेते हैं अगले ऑप्शन की। ग्यारह बारह दो सौ चौसठ, इनके बीच क्या संबंध है? ग्यारह गुणे बारह करेंगे तो आएगा एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस का डबल करोगे दो सौ चौसठ, यानी इन दोनों का मल्टीप्लाई करके क्या कर देना है, डबल कर देना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें यूनिट डिजिट पे काम करेंगे, सत्रह दूनी चौंतीस, चौंतीस का डबल करोगे अड़सठ नहीं आएगा, यानी कि छह सौ अस्सी आना चाहिए था। फिर सेवन फोर जा करोगे twenty eight, unit digit eight, eight का डबल करोगे सिक्स नहीं आएगा, एट सिक्स जा फोर्टी एट, एट का डबल करोगे सिक्स, यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी कैलकुलेट करके देखने की जरूरत नहीं, पहले इस वाले ऑप्शन को चेक कर लेंगे। यहाँ पे भी आपको सिक्स बनता हुआ नहीं दिखाई देगा, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें नाइन फाइव जा forty five, unit digit five, उसका डबल करोगे यूनिट डिजिट जीरो, यानी कि आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। आपको पूरा कैलकुलेट करके भी देखने की जरूरत नहीं थी। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन है। In certain code language super is written as S U P E R, super is written as I V K F H. चलिए आसानी से देख के यहाँ पे आप क्वेश्चन को पिक कर सकते हैं। देखिए एस का अपोजिट एच, यू का अपोजिट एफ, पी का अपोजिट के, ई का अपोजिट वी, आर का अपोजिट आई, यानी कि एक पैटर्न को फॉलो करते हुए अपोजिट लेटर्स को लिया गया है। मुझे नहीं लगता कि इस प्रकार के बेसिक से जो लॉजिक्स हैं इनमें आपको कोई भी कठिनाई होने वाली है। लॉफ्टी के लिए पूछ रहा है तो एल का अपोजिट ओ आपको लास्ट में देखने को मिलेगा, option number B eliminate. O का अपोजिट एल आपको सेकंड लास्ट देखने को मिलेगा, option number C eliminate. F का अपोजिट यू आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद अगर हम बात करें टी का अपोजिट आपको जी देखने को मिलेगा, ऑप्शन नंबर ए भी क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न में मैंने बताया कि लास्ट फोल्ड पे क्या करना है, मिरर लगाना है, यानी कि ऊपर आपको इसी प्रकार की आकृति बनती हुई दिखाई देगी और जब यहाँ पे आप मिरर लगाएंगे तो आपको यहाँ पे नीचे वाटर इमेज बनता हुआ दिखाई देगा, यानी कि करेक्ट आंसर की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। देख के ही आप चुटकियों में क्वेश्चन को हल कर सकते थे। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, जो कि आपका कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। Terminal is written as four zero one zero three six two six, यानी कि नंबर आपके अगर हम बात करें अंकों की तो आपके नंबर ऑफ लेटर्स के कंपैरिजन में कहीं ज्यादा है। टी की प्लेस वैल्यू में पता है बीस है, यहाँ पे आपको अंक चालीस देखने को मिल रहा है। ई की प्लेस वैल्यू पांच है, यहाँ पे दस देखने को मिल रहा है, यानी कि सीधे सीधे आप यहाँ पे लॉजिक को पिक कर सकते थे। लेटर्स के प्लेस वैल्यू का जस्ट क्या होता हुआ दिखाई दे रहा है, डबल होता हुआ दिखाई दे रहा है। क्या आगे तक यही प्रोसेस फॉलो हो रहा है, यह भी हमें बात ध्यान दे लेनी है। तो एल का प्लेस वैल्यू होता है बारह, लिखा हुआ दिखाई दे रहा है चौबीस, ए का प्लेस वैल्यू एक लिखा हुआ दिखाई दे रहा है दो।
एन का चौदह अट्ठाईस, यानी कहीं भी चेंज होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। कई बार क्या होता है कि आपको वॉवेल्स के लिए अलग लॉजिक और कॉन्सोनेंट्स के लिए अलग लॉजिक देखने को मिलता है, जो कि अगर हम बात करें अभी प्रीवियस एक मैंने क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा था, वहां पे इस प्रकार का आपको लॉजिक देखने को मिला था, ठीक है। तो यह भी बात आपको ध्यान दे लेनी है। पूछे गए अगर हम यहाँ पे बात करें वर्ड की ऑडिटरी, तो ए का डबल करेंगे तो दो सभी मिल रहा है, यू का डबल करेंगे तो इक्कीस का डबल बयालीस, ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट। फिर इसके बाद अगर हम बात करें डी का अपोजिट आठ, डी का डबल करेंगे तो आठ हो जाएगा, फिर आई का डबल करेंगे तो अट्ठारह हो जाएगा, ये ऑप्शन भी एलिमिनेट। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए बात कर लेते हैं सीरीज की। बारह तीन पंद्रह इंटू पाँच पिचहत्तर, यहाँ पे या तो प्लस होगा या तो मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पे आपका या तो मल्टीप्लाई होगा या तो प्लस होगा। यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि प्लस है या मल्टीप्लाई है। तो यहाँ पे आपको 11 का क्या देखने को मिल रहा है, अंतर देखने को मिल रहा है, यानी कि अगर हम बात करें प्लस 11 करोगे तो आपको अगला नंबर मिल जाएगा। प्लस तीन किए मल्टीप्लाइड बाई पाँच किए, प्लस अगर हम सात करेंगे मल्टीप्लाइड बाई नौ करेंगे तो प्लस हमें ग्यारह यहाँ पे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। और इस प्रकार का क्वेश्चन हम लोगों ने प्रीवियस सेशन में, यानी कि अगर हम बात करें पिछले सेशन की, तो वहां पे हम लोगों ने इस प्रकार के लॉजिक के साथ क्वेश्चन बनता हुआ देखा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस बार क्या हो जाएगा, प्लस का सेवन हो जाएगा, प्लस का सेवन करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी 82 और 82 मल्टीप्लाइड बाई 9 करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 738 आपको मिलता हुआ दिखाई देगा। यानी कि हम आंसर की बात करें तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 82। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, जो कि आपका सिलोगिज्म पर बेस्ड क्वेश्चन है। फटाफट से स्ट्रक्चर बनाते हैं। All cartoons are boxes, no box is pen, some cartoons are locks. चलिए कंक्लूजन की अगर हम यहाँ पे बात करें तो बोला सम बॉक्सेस आर लॉक्स, कुछ बॉक्सेस लॉक हैं, बिल्कुल सही बात है। नो पेन इज कार्टून, अगर हम बात करें बड़े मेंबर से झगड़ा है तो छोटे मेंबर का पार्ट नहीं हो सकता, यानी कि ये बात भी क्या है, सही है। नो पेन इज लॉक, यानी कि पेन की अगर हम बात करें तो वह लॉक का पार्ट हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा आपका कांट से। आंसर की अगर हम बात करें तो हो जाएगा both conclusion one and two follow, यानी कि option number A right answer हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो आप सभी को बताना है कि आपके पूछे गए प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के उत्तर सही सही आए। और मिलते हैं हम लोग अगले सेशन में, जहां पे हम लोग मॉडल पेपर पर बेस्ड प्रैक्टिस सेशन को डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.